हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको आपके हिंदी पाठ्यपुस्तक वसंत भाग एक के पाँचवें अध्याय को पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है Aksaro ka Mahtwa. बच्चों, पिछली क्लास में मैंने आपको इस पाठ का सार बताया था और यह पाठ किस पर आधार है यह भी बताया था। तो आइए इस पाठ को आरंभ करते हैं। अक्षरों की कहानी। यह पुस्तक अक्षरों से बनी है। सारी पुस्तकें अक्षरों से बनी हैं। तरह-तरह की पुस्तकें, तरह-तरह के अक्षर। दुनिया में अब तक करोड़ों पुस्तकें छप चुकी हैं और हजारों पुस्तकें रोज छपती हैं। तरह-तरह के अक्षरों में हजारों की तादाद में रोज ही समाचार पत्र छपते रहते हैं। इन सब के मूल में है अक्षर। हम कल्पना भी नहीं कर सकते कि यदि आदमी अक्षरों को न जानता तो आज इस दुनिया का क्या हाल होता। कोई कह सकता है कि हम अक्षरों को अनादिकाल से जानते हैं। अक्षरों का ज्ञान हमें किसी ईश्वर से मिला है। पुराने जमाने के लोग सचमुच ही सोचते थे कि अक्षर की खोज ईश्वर ने की है, पर आज हम जानते हैं कि अक्षरों की खोज किसी ईश्वर ने नहीं बल्कि स्वयं आदमी ने की है। अब तो हम यह भी जानते हैं कि किन अक्षरों की खोज किस देश में किस समय हुई है। जैसे कि हिंदी भाषा की खोज हमारे देश भारत में हुई है। हमारी यह धरती लगभग पाँच अरब साल पुरानी है। दो तीन अरब साल तक इस धरती पर किसी प्रकार के जीव जंतु नहीं थे। फिर करोड़ों साल तक केवल जानवरों और वनस्पतियों का ही इस धरती पर राज्य रहा। आदमी ने इस धरती पर कोई पाँच लाख साल पहले जन्म लिया। धीरे-धीरे उसका विकास हुआ। कोई दस हजार साल पहले आदमी ने गांव में बसना शुरू किया। वह खेती करने लगा। वह पत्थरों के औजारों का इस्तेमाल करता था। फिर उसने तांबे और कांसे के भी औजार बनाए। प्राग ऐतिहासिक मानव ने सबसे पहले चित्रों के जरिए अपने भाव व्यक्त किया। जब मनुष्य को बोलना भी नहीं आता था तब उसने क्या किया, चित्र बनाकर अपने भाव दूसरों पर व्यक्त किए, जैसे पशु पक्षियों, आदमियों आदि के चित्र। इन चित्र संकेतों से बाद में भाव संकेत अस्तित्व में आए, जैसे एक छोटे वृत्त के चहु और किरणों की घोतक रेखाएं खींचने पर वह सूर्य का चित्र बन जाता था।
बाद में यही चित्र ताप या धूप का घोतक बना। घोतक यानी कि सूचक, सूचित करने वाला सूचक। इस तरह अनेक भाव संकेत अस्तित्व में आए। तब जाकर काफ़ी समय बाद में आदमी ने अक्षर की खोज की। अक्षरों की खोज के सिलसिले को शुरू हुए मुश्किल से छह हज़ार साल हुए हैं। कितने साल हुए हैं? छह हज़ार साल। जबकि हमारी दुनिया कितनी पुरानी है? पाँच अरब साल पुरानी है। केवल छह हज़ार साल। अक्षरों की खोज के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई। आदमी अपने विचार और अपने हिसाब किताब को लिख कर रखने लगा। हम कह सकते हैं कि अक्षरों के साथ साथ मनुष्य के विकास का भी आरंभ हुआ। तब से मानव को सभ्य कहा जाने लगा। आदमी ने जब से लिखना शुरू किया, तब से इतिहास आरंभ हुआ। आज हम इतिहास को पढ़ पा रहे हैं क्योंकि हमारे सामने किसी ने इस इतिहास को लिखा हुआ है और उन्होंने इसे कैसे लिखा है? अक्षरों के सहायता से। किसी भी कौम या देश का इतिहास तब से शुरू होता है जब से आदमी के लिखे हुए लेख मिलने लग जाते हैं। इस प्रकार इतिहास को शुरू हुए मुश्किल से छह हज़ार साल हुए हैं। उसके पहले के काल को प्राग ऐतिहासिक काल यानी इतिहास के पहले का काल कहते हैं। अतः हम देखते हैं कि यदि आदमी अक्षरों की खोज नहीं करता तो आज हम इतिहास को न जान पाते। हम यह न जान पाते कि पिछले कुछ हज़ारों साल से आदमी किस प्रकार रहता था, क्या-क्या सोचता था, कौन-कौन राजा हुए इत्यादि। अक्षरों की खोज मनुष्य की सबसे बड़ी खोज है। अक्षरों की खोज करने के बाद ही मनुष्य अपने विचारों को लिख कर रखने लगा। इस प्रकार एक पीढ़ी के ज्ञान का इस्तेमाल दूसरी पीढ़ी करने लगी। अक्षरों की खोज करने के बाद पिछले छह हज़ार सालों से मानव जाति का तेज़ी से विकास हुआ। यह महत्व है अक्षरों का और उनसे बनी हुई लिपियों का। लिपियों यानी कि किसी भी भाषा को लिखने का तरीका, जैसे कि आपने पढ़ा है हिंदी भाषा की लिपि क्या है? देवनागरी। अतः हम सबको अक्षरों की कहानी मालूम होनी चाहिए। आज जिन अक्षरों को हम पढ़ते या लिखते हैं वे कब बनाए गए, कहाँ बने और किसने बनाए, यह जानना भी जरूरी है। इस पाठ को लिखा है गुणाकार मुले ने। धन्यवाद।